निवस्कार में बेद प्रकास आप देख रहे हैं धकड़ है याना आज हम पहुंचे हैं गाउं धाना लाडनपुर में जो बोध्विहार बनाया गया है उसका वार्सी कोच्छब मनाया जा रहा है एक साल पहले यहां पर महात्मा बुद्ध की परतिमा राखे गई थी और बो करते हैं उसके बुद्ध वियार को बनाने वाले साथी भी यहां पहुंचे हैं प्रित्म जी स्वागत है दाक्टर रियाना में आज अब बुद्ध वियार का आप लोगों ने वार्शी को सोग मनाया क्या करना चाहेंगे क्या संदेश दिना चाहते हैं सरसंदेश है कि हमने लाइब्रेडी खुली हैं तो इस प्रोग्राम के मादमसे बच्चे इस लाइब्रेरी में आए और उनको जो कुछ भी लाइब्रेरी की समस्या हैं लाइब्रेर्ी में कमिया हैं उसके वारे में बताएंगे हैं मेंतों teşekkür करेंगे और दूसरा है से हैं बुद्ध विहार हमने जो बनाया है इस बुद्ध विहार में हम कंडीव प्रोग्राम करते रहेंगे तो बुद्ध की शिक्षाओं का परचार परशार उता वास्याय है और मेहतमाद बुद्ध ने भी कहा है वे रिएसन को ताग हो लेकिन समाज वेसन से चिपकिया हुए है तो किस परकार आप लोगोगों को प्रेरित करेंगे वेसन छोडने के लिए गाले सिक्षाथ से और नशेन की बुराईय उनके प्रति लोगों को जागरूत करके और जो लोग नसा नहीं करते हैं उनके पारिवारिक जो तालमेल है पारिवारिक जो आर्थिक स्थिती है और जो सराब नहीं करने वाले लोग हैं उनकी जो क्वालिटीज हैं वो लोगों में बता के और जो सराबी लोग हैं उनके घर म के दवाईयां भी काम नहीं कर पाती हैं इस तरह की कम्यांब बता के हम लोगों को प्रेजित करना चाहते हैं कि इस बारे में दो कोई कैलकुलेटिड डाटा हमारे पास नहीं है लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो यहां पर आके इस बुराय से प्रिची धो Πारे हैं लेकिन यह कहना आमारे बस की बात नहीं कि दुंदे लोगों ने चुड़ दिया लेकिन प्रेजित हो रहे हैं दिया प्रेजित मील दिया तू इसके लिए बहुशे में क्यार ना नहीं तिया आप लोग अपना हैंगे कि भी लोग व्यासन को है जिससे समाजिक पतन हमारा हुता जा रहा है देखो इस बूध-विहार का प्रागण है यहां पे ना तो कोई नसा करने वाला आदमी आता है और ना ही नसा कर के आता है और यही संदेश है कि यह जो प्रागण करते हैं इनके मादम से हम जो पंचिल का संगयन करते हैं पंचिल के संगयन में यह बताया जाता है कि सुरा मेरे मजबा माद अठाना भेर मनी सिखा पतंग समाध यह शिर्फ नसे के उपर हैं तो हम ऐसे लोगों को प्रेडित करते हैं जो समझ जाएगा जल्दी छोड़ देग कोई तीन बार कहने से माने का कोई बार-बार कहने से माने का हम बुद्ध के फॉलोवर हैं तो हम ट्राइ करते रहेंगे एक नाएक दिन सेक्सस मिलें यह बात और देखने में आती है कि जो शिक्षित वरग है और जो नोकरी पेशा है वो लोग भी बहुत ज्यादा व्याश भी मुक्ति का तो वो भी एक नाएक दिन सम्देगी सरस्वागत है जन्यवाद आपका आज आप यहां मुख्यतिति के तोर पर पहुंची हैं तो क्या संदेश दिना चाहते हैं लोगों को संदेश तो यह है कि बावा साथ बुद्ध भगवान के आदे आदेशों का पालन क करें और वजुक्ति और वजसान मठड़ करके जो संगर्ष किया उनके संगर्ष पर सल करके इस समाज को तूदार्नाई कोशिस करें और जिससे के सब से बड़ी सप्ताइब काई दढ़ी ले और जिस्थे के हम हर घर को नोकिर देना सकते दाकए हर्याणा में सवागत है उसे यह कहना चाहता हूँ, जो गाऊं में, डानालाडनपूर में महात्मा बुध के मारक पर चलने के लिए एक थोड़ सा परियास पूरे गाऊं की चरब सिख्या गया है, ये परियास एक ऐसे रास्टे पर गाऊं के लोगों के लिजाना चाहता है कि गाउं पूरे अर्याना में नहीं पूरे देश में एक मिशाल कायम कर सके कोई भी गाउं में समाजी बुराई ना हो कोई गाउं में किशी परकार की चुगली चाटी ना हो गाउं में कोई भी आदमी दुखी नहीं हो यही मेरा क्राइने का तात्परी यह है कि महात्मा बुद्ध के रास्ते पे चलके और हम सब अपने अपने परियासों का एक मिशाल काइम कर सकूए